हेलो एवरीवन, आज मैं सिर्फ दो चीज़ों से ये नाश्ता बनाकर तैयार करने वाली हूँ। तो ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप इसे सुबह बच्चों के टिफ़िन में या तो सुबह का नाश्ता में या शाम का नाश्ता में भी बनाकर खा सकते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर suji लिया है 200 ग्राम। आप इसे कोई कटोरी से भी नाप सकते हैं या कप से। सबसे पहले इसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा लिया है चूल्हे में और दो चम्मच खाना खाने वाले चम्मच से मैंने रिफाइंड ऑयल लिया है और इसे गर्म होने देंगे तो तेल बहुत अच्छी तरह से गर्म हो जाए। उसके बाद लो फ्लेम करेंगे और जीरा आधा चम्मच, एक करी पत्ता को मैंने बिल्कुल बारीक छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अदरक आधा इंच जिसे छोटे टुकड़ों में काटेंगे सभी को डालेंगे। उसके बाद मिर्ची यहाँ पर तीन से चार छोटे टुकड़ों में काट कर इसे भी डाल देंगे और बिल्कुल ही लो फ्लेम रखेंगे। इसके बाद इसे आधे मिनट के लिए बस अदरक का कच्चापन चला जाए और बहुत ही अच्छा यहाँ पर करी पत्ता और अदरक का स्वाद आए, इसके लिए मैंने यहाँ आधे मिनट के लिए इसे भून लिया है लो फ्लेम पर। उसके बाद जितना suji लिया है बस उसी कटोरी से यहाँ पर पानी नापना है। तो मैंने यहाँ पर एक कटोरी नाप लिया है और डाल दिया है पानी को। उसके बाद थोड़ा सा और पानी लेंगे और इसे भी डाल देंगे। तो इससे ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे, बस इतने ही पानी डालेंगे। उसके बाद स्वाद अनुसार यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया, तो आधा चम्मच मैंने लिया है। हींग चुटकी भर डालेंगे, इसको डालने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाएगा नाश्ते में। और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे आधा चम्मच। और यहाँ पर मैंने आमचूर पाउडर छोटे चम्मच में एक चम्मच मैंने लिया है। आमचूर पाउडर के बदले आप यहाँ पर चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और हाई फ्लेम करेंगे, एक उबाल जब आ जाए तो फिर से लो फ्लेम कर देंगे। और यहाँ पर मैं जो suji मैंने लिया था उस suji को इस तरह से एक हाथ से डालते जाएंगे और एक हाथ से इस तरह से चम्मच की सहायता से इस तरह से चलाते जाएंगे। तो इस तरह से गांठ नहीं बनेगा और इसे चलाते रहेंगे। कुछ ही देर में ये गाढ़ा होते जाएगा, तो इसे बिल्कुल चलाना छोड़ना नहीं है। इस तरह से चलाते जाएंगे और डो के आकार में ये आता जाएगा। तो देखिए इसी तरह से चलाते रहना है लो फ्लेम पर और कुछ ही देर में ये दो से तीन मिनट भी नहीं लगेंगे और इस तरह से डो के आकार में आ जाएगा। देखिए इस तरह से। और कढ़ाई को जब छोड़ने लगेगा तो यहाँ पर फ्लेम को कर देंगे बंद। उसके बाद मैंने यहाँ पर दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं जिसे मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। और उसे देखिए अगर कटोरी में नापे तो ये भी एक कटोरी है। उसके बाद इसे भी मैंने suji में डाल दिया और यहाँ पर मैंने धनिया पत्ता काट लिया है। तो धनिया पत्ता डालने से भी काफ़ी अच्छा नाश्ते का टेस्ट बढ़ जाता है, तो धनिया पत्ता ज़रूर डालिएगा, इसे बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद मैं इसे मिला लूँगी अच्छी तरह से। तो अच्छी तरह से इसे मिला लेना है। तो पहले मैंने यहाँ पर इसे मिला लिया। अब एक बर्तन लेंगे और इसमें सारे यहाँ पर suji जो है उसे निकाल लेंगे।
तो मैंने यहाँ पर इसे निकाल लिया है और इसे ठंडे होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। आठ से दस मिनट इसे छोड़ देना है। तो देखिए इस तरह से एक छोटा सा भाग उठाकर अगर हम चेक करेंगे तो इस तरह से कितना अच्छा से देखिए ये गोलाई में आ जा रहा है, बिल्कुल फट नहीं रहा है। अगर इस तरह से हम गोलाई करके देखें तो, तो देखिए इसी तरह से अगर बन जाता है तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर डो तैयार हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर दस मिनट के लिए छोड़ा था, अब दस मिनट हो चुका है यहाँ पर। तो ये हल्का गर्म रहे तो ही इसे अच्छी तरह से मसलना है। इस तरीके से जैसे कि आटा गूंदते हैं उस तरीके से इसे अच्छी तरह से मसलते हुए एक डो तैयार कर लेंगे, एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेना है। तो मैं पहले इसे मसल कर तैयार कर लेती हूँ। तो देखिए इस तरह से बिल्कुल हाथ में भी नहीं चिपकेंगे और बहुत अच्छा से ये तैयार भी हो जाएगा। यहाँ पर मैंने जो डो तैयार किया है उसमें से मैं आधे को नाश्ते बना लूँगी और आधे को मैं रख दूँगी, शाम को बनाऊँगी। आप चाहें तो इसे सात से आठ घंटे के लिए फ्रिज में रख कर फिर से दोबारा नाश्ता बना सकते हैं। तो ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे और अच्छे बनते हैं, फूले फूले बनेंगे। आधे आटे को मैं रख दूँगी और उसे भी मैं शाम को जो बनाऊँगी उसे भी मैं इस वीडियो में दिखाऊँगी। तो यहाँ पर मैंने कुछ तिल लिए हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो तिल डाल सकते हैं और ना चाहें तो आलू और सूजी से भर ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं, पर तिल डालने से इसका टेस्ट बढ़ जाता है। तो इस तरह से गोलाई करेंगे और हल्का सा दाबेंगे, ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है क्योंकि ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे और अंदर भी बहुत सॉफ्ट बनेंगे। जब बन जाएगा तो मैं इसे तोड़कर भी दिखाऊंगी। इस तरह से टिक्की के ऊपर मैंने तिल को चिपका लिया है, अच्छी तरह से चिपका लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर सिलेंडर आकार का या तो आप जैसा भी चाहें इसका आकार दे सकते हैं। मैंने इस तरह से टिक्की आकार का बना लिया है। तो इसी तरह से एक एक करके मैं यहाँ पर सारे को बना लूँगी। तो मैंने यहाँ पर बना लिया है। देखिए इसको बनाते समय बिल्कुल भी ना तो पानी या ना ही तेल का ज़रूरत पड़ता है और हाथ बिल्कुल साफ रहता है, बिल्कुल नहीं चिपकता है। मैंने तेल को पहले ही गर्म होने के लिए चूल्हे के ऊपर चढ़ा दिया था और तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसे मीडियम फ्लेम पर एक एक करके सारे टिक्की को डाल देंगे। डालते ही टिक्की कढ़ाई के नीचे चला जाता है, तेल के ऊपर नहीं आता है, पर जैसे जैसे ये पकने लगेगा तेल के ऊपर आने लग जाता है। तो तेल के ऊपर जब टिक्की आ जाएंगे तो ही इसे पलटेंगे। तो देखिए ये ऊपर आ चुका है, तो अब इसे मैं पलट लूँगी। तो इसी तरीके से इसे पलटते हुए पका लेना है, जब तक कि सुनहरा कलर ना आ जाए तब तक इसे पका लेंगे।
दोनों साइड से पलटते हुए। यहाँ पर देखिए तिल तेल में आ चुका है तो इस तरह से छलनी की सहायता से और चम्मच की सहायता से इस तरह से निकालेंगे और इसे छान लेंगे। तो मैंने इसी तरह से करके तिल को निकाल लिया था। तो मैं यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अब ब्राउन हो चुका है। तो इसी तरह से जब सुनहरा कलर आ जाए, हल्का ब्राउन कलर आ जाए तो इसे नाश्ते को निकाल लेना है। तो बहुत ही अच्छा ये क्रिस्पी बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में या तो सुबह का नाश्ता, शाम का नाश्ता में आप इसे खा सकते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। मैं इसे चटनी के साथ खाने के लिए रखी हूँ। आप चाहें तो इसे चटनी चाय किसी के भी साथ खाइए, बहुत अच्छे लगेंगे। देखिए ये काफ़ी क्रिस्पी बने हुए हैं, एक ही नहीं सारे यहाँ पर क्रिस्पी बने हुए हैं। तो देखिए मैं यहाँ पर इसे तोड़कर दिखा रही हूँ। तो देखिए आपको इसका टूटने से पता लग गया होगा कि ये कितना क्रिस्पी बना हुआ है और अंदर कितना सॉफ्ट है और खाने में भी जैसा दिख रहा है उससे ज़्यादा ही यहाँ पर टेस्टी बना हुआ है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर बचा हुआ डो को मैं देखिए इस तरीके से फ्रिज से सात से आठ घंटे बाद बाहर निकाली हूँ। तो बिल्कुल भी ये फट नहीं रहा। तो इस तरीके से इस डो को आप पहले भी बनाकर रख सकते हैं और जब मन करे तब इसे निकालिए और गर्मा-गर्म बनाकर आप इस नाश्ते को खा सकते हैं। तो जिस प्रोसेस से मैंने पहली बार यहाँ पर फ्राई किया था उसी तरीके से यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर अगर किनारे में इस तरीके से टिक्की आ जाए तो इसके ऊपर चम्मच की सहायता से तेल डालेंगे तो वो तेल में टिक्की अपने आप आ जाता है और इस तरीके से उलट पुलट कर दोनों साइड से पका लेंगे और सुनहरा कलर आने देंगे। तो इस तरीके से गर्मा-गर्म आलू सूजी का नाश्ता तैयार है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार है। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी ये रेसिपी ज़रा सा भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.